हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल टच EXAM में फिर से एक बार स्वागत है। आप सभी इस कोरोना काल में सुरक्षित होंगे और बढ़िया होंगे। देखिए, ये वीडियो आप सभी को निराश कर सकता है और हताश भी कर सकता है, क्योंकि ये वीडियो जो है वो रिलेटेड है इंडियन रेलवे से, ठीक है, यानी कि इंडियन रेलवे रिक्रूटमेंट सिस्टम से रिलेटेड है ये वीडियो। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट के लिए जो सपना रखते हैं या फिर वो सपना देख रहे थे कि यहाँ पर हमारा इंडियन रेलवे में सिलेक्शन होगा और फाइनली हम यहाँ पर जॉब पा सकेंगे इंडियन रेलवे में। तो काफ़ी अच्छा सपना है और ये सपना भी आपका पूरा हो, मैं यही चाहता हूँ और मैं भगवान से भी यही विनती करता हूँ। बट आप सभी को इंडियन रेलवे का सिस्टम को देखकर बहुत ख़राब और बहुत ही चिंतित महसूस होगा कि ये इंडियन रेलवे आखिर क्या कर रही है, ये रिक्रूटमेंट बोर्ड आखिर आप सभी लोगों के साथ क्या कर रही है। कुछ दिन पहले आप यहाँ पर देखे होंगे कि आपके तर R R B N T P C, ठीक है, R R B N T P C की तरफ से यहाँ पर जो है एक बहुत ही अजीबोगरीब चीज़ देखा गया कि यहाँ पर उनके जो रिजल्ट है उसमें धांधली देखी गई। अभी यहाँ पर ग्रुप डी की बात करूँगा, यहाँ पर वैसे कैंडिडेट जो 2019 में, ठीक है, सही सुन रहे हैं आप, जो 2019 में यहाँ पर ग्रुप डी का फॉर्म भरे थे, यानी कि आप ग्रुप डी टेन लेवल पे और आईटीआई यहाँ पर देकर अपना फॉर्म भरे थे, उन सभी से रिलेटेड एक काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर नोटिफिकेशन आ गया है। नोटिफिकेशन को आप मेरे टेलीग्राम चैनल टच EXAM पे भी देख सकते हैं और यहाँ पर इन जो इनका ऑफिशियल वेबसाइट है, कोई भी आरआरबी इसके वेबसाइट पे, जैसे कि आरआरबी रांची, आरआरबी चेन्नई, आरआरबी, कोई भी आरआरबीज़ है, सभी आरआरबीज़ पे ये आपका नोटिफिकेशन को अपडेट कर दिया गया। तो वैसे कैंडिडेट जो यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म भरे थे, उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक नोटिस यहाँ पर अभी कुछ ही देर पहले, मतलब कि एक दो घंटा पहले यहाँ पर रिलीज़ कर दिया गया। नोटिस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड है नोटिफिकेशन। अगर आप तैयारी कर रहे हैं ग्रुप डी का कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा सुनकर ख़राब लगेगा कि यहाँ पर रेलवे का जो एग्जामिनेशन सिस्टम है उनको यहाँ पर चेंज कर दिया गया। क्या है चेंज, पूरी अपडेट हम इस वीडियो में बात करेंगे। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल टच EXAM को सब्सक्राइब करें ताकि आपको रेगुलर जॉब से अपडेट मिलते रहे और भी अपडेट आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं और फिर देखते हैं क्या है यहाँ पर रेलवे की तरफ से अपडेट और आपको ये कैसे इफेक्ट कर सकता है, वो भी हम इस वीडियो में बात करेंगे और इसका सॉल्यूशन क्या है आपके पास वो भी मैं यहाँ पर बताऊँगा, वो काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, काफ़ी क्लियर है और दिख रहा होगा। यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया ये पाँच पेज का नोटिफिकेशन है। सबसे लास्ट में आपको डेट दिखा देते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो डेट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आज के दिन ही निकाला गया है, 24 जनवरी 2022 को यहाँ पर निकाला गया है, ठीक है। यहाँ पर इनका नोटिफिकेशन भी आप देख सकते हैं, आरआरसी सॉरी यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन जो है आरआरसी zero one two thousand nineteen, यानी कि आपका ग्रुप डी का ही यहाँ पर नोटिफिकेशन है।
काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर आपका एग्जामिनेशन जो होने वाला है वो दो फेज़ में होगा, यानी कि मेंस और प्रीलिम्स जैसे आपका एग्जामिनेशन होता है उसी तरह से यहाँ पर आपका एग्जामिनेशन ग्रुप डी में भी कंडक्ट कराया जाएगा। रीज़न क्या दिया है, आप रीज़न सुनेंगे तो काफ़ी आपको हंसी आएगा या फिर बुरा भी लगेगा। क्या ये रीज़न बता रहे हैं अपना दो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने का, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले नोटिफिकेशन का जो हाईलाइट कीवर्ड है मैं वो बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर देखिए government of India, ministry of railway, railway recruitment boards की तरफ से निकाला गया है। और जो यहाँ पर आपका मेन नोटिफिकेशन है वो कॉरिंड्रम एंड अमेंडमेंट नंबर थ्री है, ठीक है। टू यहाँ पर बोला जा रहा है आपका जो आरआरसी 2019 लेवल वन पोस्ट है उसी के लिए यहाँ पर बात की जा रही है। उसके बाद requirement for various post in level one to seven, CPC matrix is date of issue चौबीस एक दो हज़ार बाईस। ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया है वो आज ही के दिन निकाला गया है और कुछ ही देर पहले निकाला गया है, जो कि नोटिफिकेशन निकाला गया है चौबीस जनवरी दो हज़ार बाईस में, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपका दो EXAM होगा, ये क्लियरली यहाँ पर नोटिस पे लिखा गया है। नोटिफिकेशन को अगर आप चाहते हैं तो मेरे की यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में आप मेरे वीडियोस के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या तो फिर टेलीग्राम का लिंक मैं दे दूंगा, वहाँ पर और भी अपडेट आपका रिक्वायरमेंट अपडेट वहाँ पर मैं देते रहता हूँ, वहाँ से आप इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख लीजिए क्या है, examination schedule for C B T one and introduction of C B T two, यानी कि C B T one examination computer based test examination one आपका कब होगा। उसके बाद इंट्रोडक्शन यहाँ पर दे रहे हैं कि कंप्यूटर बेस्ड टू आपका जो एग्जामिनेशन होगा वो किस प्रकार होगा, उसमें कौन-कौन से टॉपिक रहेंगे वो भी यहाँ पर बता दिया जा रहा है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ पर देख लीजिए वन में जो है आपका ए में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपका जो सी बी टी वन होगा वो आपका सिलेबस सेम रहेगा, जो भी आपका ग्रुप डी का सिलेबस था पूरी पूरी तरह यहाँ पर सेम रहेगा। उसके बाद यहाँ पर सेकंड जो आपका सीबीटी होगा, यानी कि सेकंड स्टेज होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि CBT-2 का, वो सिलेबस रहेगा आपका टेंथ स्टैंडर्ड का, सेम एज CBT 1, यानी कि CBT 1 के जैसा ही CBT-2 ही भी होगा, क्वेश्चन अलग रहेगा बट दो फेज में आपका एग्जामिनेशन होगा। अब यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं, तो आपको बता दें एग्जामिनेशन ड्यूरेशन जो होगा वो 90 मिनट का होने वाला है। उसके बाद हम यहाँ पर बात करें टॉपिक, तो टॉपिक आप देख लीजिए फर्स्ट में आपका जनरल साइंस है जो कि आपका 30 नंबर का होने वाला है, ठीक है, जनरल साइंस आपका 30 नंबर का। उसके बाद यहाँ पर बात करें मैथमेटिक्स का, तो स्टूडेंट यहाँ पर देख सकते हैं मैथमेटिक्स जो होगा वो भी आपका 30 नंबर का होगा। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करें यहाँ पर जो टॉपिक है आपके लिए वो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का है जो कि 35 नंबर का होगा आपका, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका नेक्स्ट जो है वो आपका है general awareness and current affair जो कि आपका 25 मार्क्स का है, क्लियर है। अब आप बात करें कि यहाँ पर इनका टोटल नंबर कितना हो जाता है, तो टोटल नंबर आपका जो होगा वो आपका टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 120 होगा, यानी कि आपको 90 मिनट मिलेगा और आपको टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 क्वेश्चंस रहेंगे। और अगर बात करें कि क्वेश्चन कितने नंबर के रहेंगे, तो नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका एक नंबर का जो यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा, ठीक है।
एक नंबर का आपका क्वेश्चन रहेगा, यानी कि आपका यहाँ पर टोटल 120 क्वेश्चन है तो फिर आपका 120 नंबर का होगा, ठीक है। उसके बाद बोला जा रहा है shortlisted of candidate, listing of candidate of CBT two 15 times of the notification vacancy. बोला जा रहा है कि यहाँ पर 15% कैंडिडेट को ही CBT-2 के लिए यहाँ पर शॉर्टलिस्टिंग किया जाएगा, जो कि नोटिफिकेशन में दिया गया है, ठीक है। तो 15% कैंडिडेट ही यहाँ पर शामिल हो पाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं हो पाएंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। तो आपको काफ़ी मेहनत करने की यहाँ पर आ जाती है बात कि अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो मेहनत करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर भी डाल दिया जा गया है। नॉर्मलाइजेशन जैसे एनटीपीसी में था और अलग एग्जामिनेशन में रेलवे का रहती है, उसी तरह से यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन रूल भी यहाँ पर डाल दिया गया है। जो भी है यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे पोस्टेड पोस्ट थे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर आपका जो है वैकेंसीज निकाला गया था और सभी पोस्ट में यहाँ पर आपका मेरिट भी आएगा और यहाँ पर सिलेक्शन भी होगा, वो भी यहाँ पर आपका दिखा दिया गया। अब इनकी तरफ से रीज़न सुन लीजिए कि आखिर यहाँ पर ऐसा क्यों किए, क्या इनको ज़रूरी पड़ा, क्या रीज़न रहा कि ये यहाँ पर जो है दो EXAM को यहाँ पर इंड्यूस्ड किए, CBT 1 जो पहले से था और CBT 2 जिनको ये इंड्यूस किए, रीज़न क्या है। तो देखिए यहाँ पर ये बोल रहे in the view of the large number of applicant receive, ठीक है, railway have decided to conduct two stage computer based test, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि यहाँ पर देखा गया कि बहुत लार्ज नंबर में एप्लीकेशन रिसीव किया गया रेलवेज़ की तरफ से, काफ़ी लोग यहाँ पर अप्लाई किए। इस चीज़ को देखते हुए रेलवे ने डिसाइड किया है कि यहाँ पर आपका दो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट किया जाएगा, यानी कि CBT 1 जो कि आपका होना था और CBT 2 जो कि आपका न्यू यहाँ पर इंड्यूस्ड किया गया ग्रुप डी के लिए। तो मैं एक चीज़ रेलवे से कहना चाहता हूँ, आप यहाँ पर देखिए आपका जो एग्जामिनेशन है वो तय तय समय सीमा से होने वाली है। एग्जामिनेशन की बात करें तो देखिए आपका एग्जामिनेशन जो होगा वो आपका 23 फरवरी 2022 से होगा। ये जो आपका एग्जामिनेशन है CBT 1 है और इनमें आपका कोई चेंजेस नहीं किया जाएगा, ये बात का ध्यान रखिएगा। ये डिक्लेयर कर दिया गया, इसको आपका कोविड या कुछ भी है अभी फ़िलहाल के लिए चेंज नहीं किया जाएगा। आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आज आपका 24 तारीख हो ही गया, 24 जनवरी गिन के आपके पास यहाँ पर 1 मंथ का ओनली टाइम है स्टूडेंट, ठीक है, ओनली 1 मंथ का टाइम है। तो जी जान लगाकर तैयारी करिए अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। अभी आप CBT-2 का छोड़ दीजिए, CBT 1 का प्रिपरेशन करिए। अभी आपके पास दो ऑप्शन है, या तो यहाँ पर इनका कैंसिल करने के लिए आपके पास टाइम लिमिटेड है, आप यहाँ पर ऑनलाइन प्रोटेस्ट करेंगे क्योंकि कोविड अभी पूरी तरह से फैला हुआ है, आप यहाँ पर ऑफलाइन प्रोटेस्ट कर नहीं सकते। ट्विटर पे यहाँ पर प्रोटेस्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको टाइम वेस्टेज होगा, तो आप वो भी चीज़ करिए जो कि आपके लिए सही है, क्योंकि यहाँ रेलवे हर बार गलत कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए आपके पास एक मंथ टाइम है और यहाँ पर अभी ये बताते हैं कि यहाँ पर आपका जो है दो EXAM होगा, ये काफ़ी गलत है। इनके पास पता ही होगा कि यहाँ पर जितने नंबर ऑफ एप्लीकेशन रिसीव हुआ इनको, ये 2019 में फॉर्म भराए, आप सुनिएगा 2019 में यहाँ पर फॉर्म भराए, आपके पास 20, 21, उसके बाद आपका 22 आ गया, मतलब 2 साल तो नॉर्मली आपके पास था ही, तो 2 साल आपके पास टाइम था, 2 साल में आप यहाँ नहीं बता पाए कि यहाँ पर इंड्यूस किया जाता है, दो एग्जामिनेशन होगा सीबीटी।
यानी कि ग्रुप डी में भी आपका दो एग्जामिनेशन होगा। आप बता सकते थे बट आप ऐसा नहीं किए, ये काफ़ी गलत है। एग्जामिनेशन यहाँ पर आपका तेईस फरवरी 2022 से होने वाला है और यहाँ पर ये डेट को फिक्स कर दिया गया। तो आशा है कि आपको ये नोटिफिकेशन समझ में आ गया होगा। जो अपडेट है, पूरी अपडेट को आप पढ़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम से, हमारी टच EXAM टेलीग्राम से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और पूरी जानकारी को आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। और जैसे ही जैसा ही अपडेट रहेगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपलोड करते रहूँगा और अपडेट आपको देते रहूँगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट रहेगा मैं आपको बताते रहूँगा। तो thanks for watching, have a nice day.